अगर ये सपना नहीं तो क्या है खुदी में खुद को देखता लेकिन फिर भी कभी खुद में खुद को नहीं देख पाता अगर ये मजाख नहीं तो क्या है सपने में भी सपनों की दुनिया में रहता और उन सारे सपनों के सच होने के सपने में जीता अगर ये सपनों की लहर नहीं तो क्या है खुद से ही खुद को बनाकर खुदी से खुद को मिटाकर खुदी में मिल जाता अगर ये खुद से खुद की लड़ाई नहीं तो क्या है जागना तो चाता मगर डर है कि अपनों सब कुछ खो दूँगा अब करूं तो क्या करूं इसमें भी कोई शक नहीं कि खुद को खोकर मैं खुद को पालूँगा कर अपता थुद ¿ konst万 सब पुद कर मैं ये खुदी सा वजद कि अपनों? किसले कई सालों से ध्यान कर रहे हैं यह स्रास्टे पर चल रहे हैं हैं महुत सारे लोगं साधय सो ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैं आपको सिखा सकता हूं या बदा सकता हुशता हूँ क्योंकि जब हимा है और हम चलते हैं तो हर एक के MAX पिरेंसे एक दूसरे से बिलकुल अलग अलग होते हैं तो मैं सिरफ एक काम कर सकता हूं आपकी जो पूछने वाले हैं उसमें से कुछ सीख सकता हूं या फिर अपने Xperience में आपके साथ में शेयर कर सकता ह। और वही आज होगा। मैं अपने एक एक करके अपने जो एक्सपिरियंस इसे वह आपके साथ में शेयर कर रहा। मैं भी फिजियो थेरपी के एक डॉक्टर के पास में जा रहा था, थोड़ा सा पेन हुआ था, मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड है। तो वह एक बड़ा सिंपल सा उन्होंने मेरे से क्वेशन पूछाओ, मुझे हसी आगए। कहते हैं कि यार रमायन में एक बात बताओ, लक्षमन ने उसकी सूपनगागी ना काड़ दी। कहते हैं अगर आज के टाइम में कियो तो जेल में होता है। अपनी है बिल्कुल ठीक है। कि उसने किया तो गलती। और फिर कह रहे हैं कि रामान की गलती है। रामान ने क्या गलती करी। सीता को हाथ तक नहीं लगाया। तो रामान का गलत है। गलत तो यह है। कि बढ़ी हाथ नियुछ उठाना अचीह था ना। बात करने थे। हाथ क्योठाया। ऐसे ही आप रमैन में जाओ, महावारत में जाओ, यहाँ जाओ, वहाँ जाओ, जहाँ भी जाओगे, आपको conflicts नजर आएंगे, बहुत तरीके के conflicts नजर आएंगे, कि एक तरफ यह कहा जा रहा है, दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है, क्योंकि यह कहानिया है, यह कहानिया है, और उस कहानी को जब आप अन्फूर्ड करेंगे तो अंदर से एक मेसेज निकल करके आएगा, उस मेसेज को पकड़ना है। इन गरंथों के डीप में अगर आपको जाना है तो पहले खुद को जानना हूँ। उसके बिना कहानी समझ नहीं आना है। एक एक बात जो रमायन में है, जो महभारत में है, या बाइबल में है, या कुरान में है, वो सच है। देखने का नजरिया अलग अलग है। एक नजर से हम देखेंगे वो ही चीज़ हमको गलत लगेगी, एक नजर से देखेंगे हमको सही लगेगी। लेकिन है वो सब सच जूट नहीं है किस तरपे है वो जब आप अंदर जाओगे दीर दीर समझ आएगा कि राम है क्या हनुमान क्या है उसको वायू पुत्र क्यों बोला गया है मेडिटेशन में ब्रेथ का इतना बड़ा रोल क्यों बताया गया है जब ब्रेथ लंका में जाती है यह लंका क्या यही तो नहीं है कि यह शरीर जो सोने की लंका है सीता जो है वो कहीं हमारी कुंडलीनी शक्ती तो नहीं है जो रिसाइड कर रही है और जब हनुमान लंका में पहुचता है तो लंका में आग क्यों लगती है जब breath हमारी पूरी body को जलाती है तो तब क्यों बोलते हैं उसको यह क्यों बोलते है कि शरीर को तपाना पड़ेगा और तपाने से क्या होता है यह शरीर कहा जाता है बान यहीं क्यों लगना चाहिए रावन के कहीं और क्यों नहीं यहां पर ऐसा क्या है इस चक्र में ऐसा क्या है कहीं यह अगनी का चक्र तो नहीं है कहीं अगनी से रूप तो उत्वपन नहीं होता कहीं हमारा सारा रूप इसकी वज़े से तो नहीं है अगर यहां बान लगा तो क्या होगा राम नाम में ज़्यादा ताकत है भगवान राम का नाम है ना कि वो इंसान है जिसकी बात की जा रही है getting a point एक बार उसका एक छोटा सा किस्सा है जब जा करके वो पत्थर फैक रहे होते हैं राम राम लिख करके उसमें राम भगवान खुद जा करके एक पत्थर को उठा करके फैकते हैं समुद्र में, और वो डूब जाता है क्या मतलब है? एक गाड़ी जा रही है महाँ पर एक ड्राइवर बैठा हुआ है एक गाड़ी है गाड़ी क्या है आपकी बाड़ी है माइड जो है वो आपका ड्राइवर है जुस बॉडि को चला रहा है आप वेठें बैठें आप जप्की लग गवजा नीद आब आभी आप शो गए हो मैंड कैया कर रहा है? वो जागा हुए है वो जहाँ चा रहा है, वहाँ लेकरके जा रहा है आप परिशान हो सब्सक्राइब ये कहला है तो जैसी आप जाग जाओगे, क्या होगा? ड्राइवर को पता लग जागा कि भाई ये तो जाग ये है अब थोड़ा तरीके से चलाओ, गाड़ी अब अब अगर उसको कऊँगे, कि तुने ये करना है, तो वो ये करेगा वो करना है, तो वो करेगा उस गाड़ी को जहां ले करके जाना है, वहां ले करके जा सकते हो, जो चाहे हो, वो कर सकते हो, ये है, तो आप कौन हो, जो पीछे बैठे हो, आप मालिक हो, मालिक नौकर बन गया है, नौकर मालिक बन गया है, ये जड़ा सारी की सारी प्रॉबिट, सवाल एक्चुल में ये है कि सबसे पहले तो कि स्पिरिच्वालिटी है क्या? क्या जो आदमी स्पिरिच्वालिटी में है क्या वो मटिरियलिस्टिक वर्ल्ड से कट गया? हो सकता है हाँ, हो सकता है ना? हो सकता है, एक मटिरियलिस्टिक आदमी इस वर्ल्ड में रहे करके एक स्पिरिच्वाल आदमी जो पहाड पर जाकर के चोटी पर बैठा हुआ है उससे लाग गुने जाता स्पिरिच्वाल हो और क्रियेट करके अपनी इगो को भढ़ाने के लिए या तो हम बोल रहे हैं कि हम स्पिरिच्वाल है या हम बोल रहे हैं कि हम मटिरियलिस्टिक है आप किसी को दिखाने के लिए कर रहे हो या फिर सच में आप कट चुके हैँ हैं há उसमें रहते हुए गहीं जैसे कमल खीलता है कमल का क्या सिंबल है कीचड के अंदर से कमल खिलरा है क्या पूस सरी कैसे हो और यह कीचड क्या है कहीं यह दुनिया ही कीचड तो नहीं है और इसमें से खिलना, इससे अलका सा उपर उठना, क्या यही स्पिरिच्वालिटी है, यह इसमें रमे रहना, और इसको स्पिरिच्वालिटी का नाम देना, मटिरिलिस्टिक चीजों का नाम देना, रिलिजिन का नाम देना, भगवान का नाम देना, क्या वो स्पिरिच्वाल आगे, आप नहीं कर सकते हैं, वो होता है, अपने आप, अभ्यास के थुरू, concentration, किसी भी चीज पे, किसी भी काम पे, चाए बहार, चाए अंदर, आप कर सकते हो, meditation आप नहीं कर सकते, meditation में जा सकते हो, कोई अगर आपको कहता ना, कि मैं meditation कर रहा हूँ, इसका मतलब वो, concentration कर रहा है, ध्यान नहीं कर रहा है, ध्यान में आप चले जाते हो, जब कुछ करना ना पड़े, अपने आप होने लग जाए, तब आप ध्यान के उसमें हो, अबस्था में, अब ये विराग्य होता क्या है, अगर आप किसी चीज को छोड़ने की कोशिश कर रहे हो, तो आपको छोड़ने से attachment हो गई है, इसको भी छोड़ना है, तो चीज़ा छूटती कैसे है, ये विराग्य है क्या, अभ्यास करते-करते-करते-करते-करते-करते-करते-करते एक ऐसी state आ जाती है जब आगे बढ़ते हो materialistic world में देखो चीज़ें कैसे छूटती है ऐसी spiritual world में छूटती है आज आपके पास में cycle है, bike है, scooter है, क्या है आपके पास में? bike है तो अगर आपको कोई आपके देगा, कि भाई यह मेरी cycle ले ले और अपनी bike मुझे देदे, देदोगे? नहीं दोगे गाड़ी देगा तो? हाँ, फिर त्यार है और चल्दी चाहिए गाड़ी गाड़ी बढ़िया गाड़ी है, बढ़िया, brand new गाड़ी एक्षेंज हो जाएगी गाड़ी आपको मिल गई, सब्सक्राइब गई कल को कोई आता है, और बड़ी आपको गड़ी देता है, Honda City देता है कड़ोगे एक्षेंज सेंट्रो से? कड़ोगे तो आपने क्या किया? सेंट्रो को छोड़ दिया और Honda City को पकड़ लिया, इसी को वेराग्य बोलते है जब भी हमको कोई बड़ी चीज मिल जाती है तो छोटी अपने आप ही छूड़ जाती है, छोड़नी नहीं बढ़ती जिसके पास में सिरफ बाइक है उसको आप बोलोगे मिरको अपनी बाइक दे दे आप अपनी जान लगा दोगे, आपनी बाइक नहीं दोगे लड़ पड़ोगे उसादमी से, चाल लोग भी आजाएंगे, आप बाइक को नहीं छोड़ोगे, लेट जाओगे वाँ साड़के बाइक नहीं छोड़ूँगा आप गाड़ी मिल गई तो बाइक छूड़ गई, गाड़ी के बाद में जेट प्लेन मिल गया तो क्या आप को गाड़ी की टेंचन रहेगी, नहीं, फिर आप जेट को नहीं छोड़ोगे, जिब जेट से भी बड़ा कुछ मिल गया, तो जेट अपने आप छूड़ जाएग अलग-अलग नाम से उसको बोला जा रहा है, नॉलिज कहां से आती है, कॉंशियसनेस के स्तर के बढ़ने से, जितनी आपकी अवेर्नेस, आपकी समझ, आपकी अंडेस्टांडिंग, इस दुनिया की बढ़ती चली जाएगी, तो जो छोटी-मोटी चीज है वो, अपने आप जोटी चूटी चली जाएगी, तोडी नहीं पढ़ेगी, तोडी नहीं सकते, जब परम आनंद मिली गया, तो छोटी-चोटी चीज़ों में आपको कहां आनंद आएगा, जब भी आपका मन शान्त होगा, कुछ भी करने से, वो अच्छे करम है, जिसी भी आपका मन अशान् अगर इसका मैं बेस बताओं, बेस, कि क्या करना है और क्या नहीं करना, जो भी इस category में fall होता है, वो अच्छे करम है, जो इस category से बाहर है, वो सब बुरे करम है, वो क्या है, सबसे पहला self inquiry, सबसे अच्छा करम है, इस से अच्छा दुनिया कि कोई करम नहीं हो सकता, spirit of inquiry, वो inquiry की spirit क्या है कि मैं हूँ कॉन इससे अच्छा करम दुनिया में और कोई नहीं है हो ही नहीं सकता तो कि यह आपको अंदर ले करके जा रहा है वागी सारे विचार आपको बार ले करके जा रहा है तो कितने लोग के अंदर यह सवाल उठाए कि मैं कौन हूँ कहां से आया हूँ कहां जाने वाला हूँ इससे अच्छा कोई गरम नहीं है इस दुनिया में इसको पकड़ करके रखो जब तक यह सवाल आपके अंदर है आप अच्छे गरहम कर रहे हो जिस दिन यह सवाल आपके अंदर से निकल गया आप बुराई के रास्ते पे अपने आभी चल पड़ोगे चलोगे नहीं चलने लग जाओगे दूसरा क्या है? Self-control जो करने से आपका self-control भढ़ रहा है किसके उपर? अपनी दस इंदरियों के उपर जो हमारी पांच ग्याने इंदरियां है पांच कर्में इंदरियां है और एक दस इंदरी जिसको बोला गया है माइंड अगर सिंपल भी में देखा जाए तो इस 11 के भार और कुछ भी नहीं है सिर्विन 11 भे आपको control करना है वो ही लोग नहीं कर पा रहे है और example एक आदमी कहता है कि मैंने swimming सीख ली कहां सीखी? पानी के भार पानी के भार तब पता लगे है उसको swimming आती है नहीं जब वो पानी के अंदर जाएगा तो जब वो इंदिरियां आपके अपर हावी होती है तब उस समय आपको अपनी willpower को अपनी इच्छा शक्ती किस किया उसी की है अंदर जो है उसकी इच्छा शक्ती को ले करके सामने आना है और उस समय, धीर धीरे, अगर आपको अपने वपर कंट्रोल आता चला गया, ये कैसी स्टेट आजैगी जब आपको कंट्रोल करना नहीं पड़ेगा, ये सब दस की दस इंद्रिया आपके कंट्रोल में होगी, चाहोगे तो करोगे, चाहोगे तो नहीं करोगे चाहोगे तो यहां से कुछ आएगा चाहोगे तो नहीं आएगा और एंड में जो ग्यारवी इंदरी बच जाएगी जो सबसे ज़्यादा पावफुल है वो है माइड धीरे धीरे जब यह दस इंदरियां हटेंगे उसके बाद में जब यह माइड आएगा आपके सामने निकल करेंगे विच इस वेरी पावफुल बहुत पावफुल है युकि आपकी सारी पावज इस माइड के अंदर है सारी पावज और इसके युद को इस माइड के साथ के युद को बोला गया है रमायन और मावारत इस युद्ध की बात है यह कुरूप चेतर है ना यह बॉडी ही कुरूप चेतर है यही सोने की लंका है इसको जलाना है इसी के अंदर युद्ध होने है तरह तरह के युद्ध होने है अब उस युद्ध को कैसे लड़ना है यही अभ्यास है यही spirituality और उस युद्ध को लड़ करके कैसे जीतना है जो आप जीत जाओगे तो धर्म की स्थापना अपने आप हो जाएगी कर दे ही नहीं पड़ेगी उसी को धर्म बोलते हैं तब तक जब तक के आप नहीं जीतने उस युद्ध को तब तक सब इमाजीनेशन है इमाजीनेशन है अधरम में हम धर्म की बात करते चले जाएगे और कहेंगे हम दर्मात्मा है आरे ना भाई ना करविन एक साल पहले मैं दर्मशाला गया था और वहां जा करके एक पहाड है जहां पर कोई गाड़ी नहीं जा सकती वहां से 20 मिनिट पैदल चल के जाना होता है और वहां पर जा करके एक होटेल बना हुआ है वहां पर अपनी सांसों की भी आवाज शोर सुना ही देती है तो मैं 10 दिन तक वहीं था और मैं बैठा हुआ बहार ध्यान करने के लिए शाम को करने बैठा था करीब चार-पन बजे और साथ-आठ बज गए, नौ बज गए, मुझे नहीं पता कितना क्या टाइम होगा था रात हो गई थी रात होते होते, वहां पर बहुत तेज परे कानों के अंदर एक जिंगूर की आवाज सुनाई देने लिए जिंगूर पता है सब क्या होता है जंगल में होता है, वो गररर करके वो आवाज आती है उस आवाज को मैंने देखना शुरू किया देखना मतलब मन की आँखों से देखना, एक आँख से देखना, जिसमें एक आँख से देखने की बात करी गई है ना, एक आँख से देखना, उसको देखना शुरू किया, बंद आँखों से, जब उसको देखा तो, वो एक आवाज नहीं थी, वो दो आवाजे थी, दो के बा है उसके अंदर बहुत सारी आवाजें हैं जैसे एक वीडियो देखते हैं वीडियो में एक सेकेंड में 25 फ्रेम निकल जाते हैं 25 फोटोग्राफ निकलती है देखने में क्या लगता है कि मैंने एक सेकंड देखा जबकि 25 फ्रेम निकल गए सोचो अगर उसको अखर स्लो मोशन जो भी हमारी इंद्रिया है, जो हम सोच रहे होते हैं, जैसा हमको दिख रहा होता है, वो कुछ और होता है, रियालिटी ही कुछ और होती है, यह हमारी mind की perception होती है, जो इसको interpret करके उस sound को देती है, जैसे ही मेरा ध्यान उस अवास पे जा रहा था, वो expand करती चली जा रहे थी बढ़ती चली जा रहे थी, ध्यान हटा, वहां से दूसरी आवास की तरफ आया, जो base था, जिस आवास की उपर ही आवास टिकी हुई थी, तो वो आवास गया है, कहां से आई, कहां गयी, पता नहीं, तो जब तक मैं देख रहा था, बहुत सारी आवाजे थी, जो आवाजे एक उस आवास में से निकल करके आ रही थी, उसी में से आई, उसी में से गई, उसी में से आई, उसी में से गई, उसको भी देखना बंद किया तो, मैं भी नहीं था, कुछ नहीं था, कुछ नहीं, तो अब इस experience में मुझे क्या समझाया, यह चीज हो गए, और कई बर क्या ह करना उसको समझना भी है कि क्या है क्यों है कैसे है क्या हो रहा है कैसे हो रहा है तो उस समय नहीं समझ आया उस समय तो बस यह experience register हो गया लेकिन जब बाद में इसके बारे में मैंने समझने कोशिश करी तो मिलेको दो दो चीजें मोटी-मोटी समझ में आई एक यह कि जब भी हम अपना ध्यान किसी भी चीज की तरफ लगा देते हैं चाहे वह आवाज हो चाहे हो लाइट हो चाहे वह कुछ भी हो वह एक्सपैंड करने लग जाती है वह बढ़ने लग जाती है दूसरी चीज जो समझ आई कि वह आवाज थी मुझे लगता क्या था कि वह आवाज है इसलिए मैं उस आवाज को सुन रहा हूँ जबकि सचाही क्या थी कि मैं सुन रहा था इसलिए वह आवाज थी आप हो इसलिए मैं आपको नहीं देख रहा हूँ इस वजए से आप हो नहीं तो आप हो ही नहीं उसमें सिरफ आप नहीं हो मैं भी हो यह सब एक ही है अलग नहीं है आप भी जो देख रहे हो चाहे अपने आपको देख रहे हो शीशे में चाहे इनको देख रहे हो चाहे मुझे देख रहे हो मैं हूँ नहीं आप देख रहे हो इस वज़े से मैं आपको दिख रहा हूँ जहां आपने देखना बंद किया नहीं हूँ नहीं यह हो गया जो मैं अपने experience के base पे आपको बता रहा था practically समझना है कैसे होता है scientifically समझना है कैसे होता है quantum physics को study करना शुरू करतो quantum physics के बारे में किसी नहीं सुना है science है कोई spirituality नहीं है कोई theoretical बाते नहीं है यही जो बात मैं आपको बोल रहा हूँ observer effect बोलते हैं इसको जब कोई देख रहा है तो matter है यह matter है नहीं देख रहा है तो सिरफ waves है उर्जा है जो बहे रही है देखने से सब चीज़े materialize होती ही चली जा रही है बंती ही चली जा रही है तो मैं आपको देख कहां रहा हूँ और कौन देख रहा है क्या आप सच में हो या मेरी सिरफ एक imagination हो इसको मैं एक simple example के थरू simple जिसको कोई छोटे से छोटा बच्चा भी समझ सके और बड़े से बड़ा आदबी भी समझ सके किसी भी state में हो वो meditation में beginner level पे है या बहुत advanced level पे है वो समझ जाएगा कोई भी समझ सकता है इसके लिए मुझे एक volunteer चाहिए जो यहाँ पर आना चाहे एनिबडी आप आखे बंद कर लेजिए अपना जो जो मैं कहूंगा उसको आपको imagine करते चले जाना है अब जो मैंने भी आपको कहा है ना उसका live आप एक example देखने वाले है live example अपने सामने के basically क्या होता है क्या खेल है यह यह माया है क्या करम क्या है धरम क्या है मोक्ष क्या है मुक्ति क्या है जनम क्या है मरल क्या है लाइफ क्या है डेथ क्या है आफ्टर डेथ क्या है बिफोर लाइफ क्या है तो सब कुछ है इसके अंतर अगले दस मिनिट के अंदर अंदर is out clear मॉर्य वोडाने वाला हूं ड्यादू नहीं वाई आप अब निशे कितने लोग सपने देखते यह रात को सु हुटभऑ सब देखते हैं जब आप अप सपना देख रहे होते हैं तो सपना शच लग रहा होता है यि जूट लग रहा ह dynamically सब्सक्राइब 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 कैसे आते हैं यह देखना अपने को कोई ना कोई अंडर डिजायर होता है तभी सब्सक्राइब बहुत बार आप देखेंगे जो सब्सक्राइब होँ हमारे किसी नहीं किसी डिजायर से डिलिटी डिजी आता है जोप रियालि Timothy में δीकलब आप इसको सपने मी करने किकोशिश कर रहे है होता है है थकंधिसात होता है कवे जाता है इसका इन corazón दो है ये लेकिन आपको पता हिन 것이 कितनी घेहाही में जाकर तो ये जिससके सबंगा बिना काम ना गए सपना नहीं आ सकता अब यह सपने में हैं और इन्होंने क्या किया अपने माइंड में इमाजिनेशन बना लिए कि मैं एक लड़का हूँ और बिल्कुल वैसा ही जैसा कि ये बनना चाहती है जिसकी बोड़ी बहुत स्ट्रॉंग है बिल्कुल आब्स वैब्स ये वो और बिल्कुल फिट फिट फिजिकली फिट और एक बोट के उपर समुद्र के बीच में जा रही हूँ मैं ऐसे खड़ी ह यह को हिए और हवा चल रहे है सामने से इतनी धेर में उनकी नजर पड़ी एक मचली के उपर एक मचली पड़ी सुंद्र से मचली golden color की, वो मचली जा रही है जबकि क्या वो इनसे अलग है वो मचली क्या है, वो भी तो इनी की imagination है अब इसको ध्यान से समझदा, एक एक करके layers आती चली जाएंगे, layers खुलती चली जाएंगे simple है लेकिन बहुत deep है अब वहां से क्या हुआ, कि जैसे ही मचली को देखा तो मचली को देख करके ख्याल आना जाएंगे यार, इंसान होने की बजाए, ये लड़का होने की बजाए अगर मचली होता तो समुद्र के नीचे की दुनिया जाकर करके देखता बिना कोई मास्क लगाए, बिना कुछ करे ये भी एक दुनिया है, मज़ा आ जाता कामना उड़ गई, डिजायर उड़ गया डिजायर इस दो रूट काज़ अफ एक्सिस्टेंस यही कर्म है जहां डिजायर उठा, कर्म हुआ अब जैसे ये डिजायर उठा जेटली इनके अंदर वो आया, उसके अंदर पेट में वो पहुची, और वहां से वो निकली और फटा फट से बड़ी हुई और तयायर रही है अब ये क्या बन गई? मचली, अब उस लड़के को भूल गई अब ये मचली है मचली की दुनिया देख रही है मचली की नजर से दुनिया को देख रही है चाहे उस लड़के को देख रही है चाहे समुद्र के अंदर देख रही है चाहे याँ, वाँ, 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 वाँ अब इनके अंदर डिजायर उठा है मچhli है golden color की बड़ी सी अच्छी सी सुंदर सी मच्छी जा रहे है जा रहे है जा रहे है एगदम से इनकी नज़र बड़ी की यहां पर एक-वर मचली है जिसके साथ में उसके दो छोटे-छोटे बच्चे है स्वादर सिंपल्स सा इजार है उठेगा ये अगर सपने के आप घिराई में जाओगे ऐसी तो सपने बनते हैं बस यह है कि हम उसको देखते नहीं है हमें पता नहीं लग रहा हूँ था कैसे बन रहा है मैं आपको चेन बता रहा हूँ कि कैसे बनते हैं कैसे बनते हैं एक सपने में से एक सपना बना जहाँ पर यह लड़का है वहाँ पर से एक सपना बना जहाँ पर यह मचली है और और मचलीयों को और उनके बच्चों को उसकी फैमिली को देख करके इनके अंदर एक और डिजायर उठा है कि मेरी भी फैमिली होनी चाहिए जैसे desire उठा उनके अंदर से मचलिया भार आगे अब ये भी दो मचलियों के साथ में तेहर रही है और क्या बोला इन्होंने कि ये दोनों मचलिया ये जो दोनों है ये मेरी है वाकी कोई मेरा नहीं है इस मचली के लिए ये वाली क्योंकि पीछे का सब भूल चुकी है उसके लिए आज की जो रिएलेटिया फो क्या है सपने के अंदर इस लेयर के अंदर कि ये जो दो गच्चे ये मेरे हैं 17 जरकी सब कुछ ये समझगी क्या हो रहा है वह लगावी यह मचली भी यही है सब कुछ यह है अब एक दिन एक षिकारी आया और उसने आ करके कांटा फेका और कां बड़ा जबर्दस अटाश्मेंट है, क्योंकि उस अटाश्मेंट को आप अपने माइंड के लेवल पे, बॉड़ी के लेवल पे फील कर चुके हो, बहुत अच्छे तरीके से आप फील कर चुके हो, और जैसे ही उसके गले में काटा पड़ा, वो छटल पटाने लगा, आपका जो बच्चा है एक, एक बच्चा है, दूसरा वो रोने लगा, जो दूसरी मच्छली है, और आप उसको देख रहे हो, अपने बच्चे को, आप बचाने की कोशिश कर रहे हो, उस काटे से लड़ रहे हो, अपने आपको उससे जा करके टक्रा रहे हो लेकिन आप उसको छुड़ा नहीं पारे और धीरे धीरे करते करते वो विचारी खूनी खून जारो तरह और उसको उपर से खीच लिया एक शिकारी ने खीच करके अपने पास में रख लिया अब भयाना गुसा है और बदला लेने की भावना आई अंदर से आईगी? कि कॉन है? मैंने किसी का क्या बिगाड़ा था? मैंने किसी का क्या बुरा किया था? जो मेरे बच्चे को मार दिया मैं अच्छी खासी खेल रही थी अपने बच्चे के साथ में क्या दिक्कत थी, कोई दिक्कत नहीं थी, क्यों आँ करके शिकारी ने मारा मेरे बच्चे को, क्यों मारा, और इनके अंदर गुसा भर गया, बयान गुसा, बदला लेने की भावना आई, कि मैं उस शिकारी को छोडूँ गी नहीं, ऐसे होगा, अगर रियल लाइफ में इमेज लेयर में से दूसरी लेयर में से एक और लेयर निकल गई और हर लेयर अपने आप में complete universe है एक complete दुनिया है और जैसे ही ये कामना उठी जैसे ही ये desire उठा इनके अंदर immediately ये यहां से हट करके कहां पहुच गई एक lady थी जो for example pregnant होने वाली थी तो सीधा उनके कोक में पहुच गई उनके अंदर वहां पर गई जा करके पैदा होई पैदा होते ही बड़ी होई बड़ी होई बड़ी होई और बड़ी होई वहां पर वो लड़का है बदला लेने के लिए पैदा होई है उसने जा करके मारा उस शिकारी को और वो शिकारी मार गया और अब हुआ क्या कि वो श वो ही आदमी जो सनाव पे चल रहा था समझा रहे हैं? वो पहला यहां से यह क्या बनी थी? एक लड़का बनी थी इसकी बोड़ी बहुत स्ट्रॉंग थी जो बोट पे जा रहा था क्या था वो? वो ही तो शिकारी था वो ही तो है वो शिकारी जिसको बोड़ा होने के बाद में मारा गया है वो भी यही और वो भी वो ही और वो भी वो ही और वो भी वो ही अब सबसे मज़दार चीज़ आप एक बार आँख बंद करिये यह जो पूरी दुनिया हैं क्रियेट हुई है यहां से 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 यहां है इनके अंदर है इनके अंदर ही तो है तो अभी यहां पर जो कुछ चल रहा है मेरा सिंपल सा सवाल यह है कि यह कहां है आपको यह तो समझ आ गया कि आगे तक की जितनी चेन थी वो सब इनके अंदर ही है पिछे की चेन कहा है कहा है जहां पर टाइम और स्पेस नाम की कोई चीज नहीं है यही सवाल है जो आपको अपने अंदर भरना है अपने अंदर डालना है, यह आपको end तक ले जाएगा end तक ले जाएगा कि अगर मेरे सपनों की दुनिया में मैं यहां से वाँ वाँ से वाँ से वाँ वाँ से वाँ जा टाइम भी पीछे कोई imagination नहीं थी हो सकता है हो सकता है कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो सब बकवास हो हो सकता है उसमें कुछ सच हो उसका जवाब सिर्फ और सिर्फ आपको अपने अंदर जाकर के मिलेगा बार से नहीं मिल सकता I don't believe in the word God I believe in God which is nameless पर example एक आदमी है जो यहाँ पर पहुँच गया और अपने आपको शीशे में खड़े हो करके देख रहा है खड़े आप भी भई हो देख आप भी रहे हो फर क्या उस शीशे पर धूल जमी होई है अब उसकी सारी धूल हट गई अब वो खुद को देख रहा है खुद के निराकार रूप को देख रहा है जो base है हर चीजज का सब कुछ बदल रहे है लेकिन वो नहीं बदल रहा वो भभी का भभी है बिल्कुल still है और उसी के अंदर सब कुछ हो रहा है और आप जब उसको देख रहे हो तो कोई उसको देख करके बोल रहे है कि ये परमात्मा है कोई कह रहा है कि हम इसके बच्चे है बिल्गू ठीक है क्यों नहीं है यह कहना गलत होगा गलत क्यों है यही से तो आप आये हो न उसी reflection में जब खुद को देख रहे हो जब आप खुद के दर्शन कर रहे हो तो आपको यह लग रहा है कि वो अलग है जो दिख रहा है जो निराकार है, जो यह है, जो वो है और वो बिल्कुल ठीक कह रहा है वो डिपेंड करता है किस वे में कह रहा है वो कह रहा है कि इस body के level से जब मैं उसको देख रहा हूँ तो एक लहर को अगर देखा जाए भगवान में से जो निकला उसने बनाई है वो भी तो भगवान ही है, वो भी सच है जूट किसे कहोगे कोई कह रहा है अहम ब्रहमस्मी अनलहक I am that कि मैं ही वो हूँ वो भी सच है कहने का तरीका अलग अलग है कहने का तरीका थोड़ा सा अलग अलग है सब सच है जूट कुछ भी नहीं है कहने का तरीका अलग अलग है जो भक्ती में जाकर के डूप करके बोलेगा वो कहेंगा परमात्मा है जो ग्यान में जाकर के डूप करके बोलेगा साक्षाद देखकर यह बोलेगा वो गएगा रहे तो मैं खुदी हूँ बाते किसी ने भी गलत नहीं कई ना जीजस ने ना इस ने ना उस ने किसी ने गलत नहीं कई सबने एकी बात कई है लोगों ने क्या किया बातों को छोड़ दिया और अपनी कामनाओं को पूरा करने के लिए भगवान को यूज़ कर रहे है कि है भगवान मेरी ये कामना पूरी करो वो करो वो करो जब कि भगवान क्या कह रहा है कामनाओं को छड़ो उसको नहीं समझा उसमें अपना फाइदा नहीं है ना उसको नहीं समझा कि परम उसमें कैसे जाना है परम अनन्द में कैसे जाना है उसमें कैसे जाना है ना कुछ नहीं भक्ति का मतलब नहीं समझा ज्यान का मतलब नहीं समझा भक्ति क्या है वो अवाज जो ना बन रही है ना मिट रही है उटे वे भी, गहरी नीन में भी, इस आवाज का सिम्रन करना, इस साउंडलेस साउंड का सिम्रन करना, इसको पकरना ही अभ्यास है, इसको पकरना ही भक्ती है, इसको जानना ही ग्यान है, और इसकी तरफ भरना ही कर्म है, और कुछ नहीं है, इसके बाहर और कुछ नहीं है, ल अलग अलग नामों में उलगए तो यह नई सबच पा रहे हैं औब इस चीज को वह accept नहीं कर सकते इहिस नहीं किसको मांद एकॹट नहीं कर सकता क्योंकि जैसे मा таким के बात को पुरी तरीके से accept कर लिया तो फ्ररह भी सेट कर लिया चैश़् वो कैसे एक्सेप्ट कर लेगा, तो करी नहीं सेता, माइंड को कुछ ऐसा दिखाना पड़ेगा, जहाँ पर जागर के, माइंड भी अपने घुटने टेख दे, और फिर उसके अंदर से आवाज आए, कि ये ही प्रभू है, ये ही भगवान है, मैं क्या करूँ भईया, मैं अपने हतियार डाल दिये, अब आगे और कुछ नहीं है, तो माइंड सरेंडर कर देगा, इंदरियां सरेंडर कर देंगी, आप सरेंडर कर दोगे, जब सरेंडर कर दोगे, जैंड में देखोगे, सिर्फ आप ही रह जाओगे. झाल झाल